हरे कृष्णा, सभी को दंडवत प्रणाम। तो जपा टॉक देने से पहले मैं मंगलाचरण कर लेती हूँ। ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरुन् वैष्णवांश्च। श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। हे कृष्णकरुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमोऽस्तु ते। तप्तकाञ्चन गौराङ्गी राधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो ॐ विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिन्निति नामिने। नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषशून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा, दंडवत प्रणाम आप सभी को। तो आज के सत्र में आ, हम देखेंगे कि किस प्रकार से जो शुद्ध भक्त हैं, जो भगवान के महान भक्त हैं, उन्होंने भी जिह्वा पे हरिनाम के होने का क्या महत्व बताया है। जितने भी हम शुद्ध भक्त देखते हैं वो हमेशा कहते हैं कि सदैव सदैव निरंतर रूप से हमें हरिनाम का जाप करना चाहिए। हरिनाम का अमृत सदैव हमारी जिह्वा पर होना चाहिए। तो आज हम जो जिस भक्त के बारे में देखेंगे और उन्होंने क्या बताया है वो सुनेंगे, जिनका नाम है Bilvamangal Thakur. तो Bilvamangal Thakur जो थे वो दक्षिण भारत के एक ब्राह्मण परिवार में जन्मे थे, पर भौतिक वासनाओं में इस प्रकार से पड़े कि ब्राह्मण कुल में जन्म प्राप्त करने के बाद भी वो एक वैश्या स्त्री जिनका नाम चिंतामणि था, उनकी वासना में उस वैश्या स्त्री के वशीभूत हो गए।
और पूरे भौतिक, पूरी तरीके से अपनी भौतिक इच्छाओं को पूर्ण करने में लगे हुए थे। भौतिक वासनाओं को पूर्ण करने में लगे हुए थे। तो भगवान श्री कृष्ण की कृपा देखिए कि इस प्रकार के एक व्यक्ति को भी वो किस प्रकार से शुद्ध भक्त बना देते हैं। तो कभी हमें ये सोच के नहीं निराश होना है कि हम बहुत पतित हैं, पाप में, पाप कार्य, पाप कर्म हमने किए हैं तो हमें कैसे भगवान की कृपा प्राप्त होगी। भगवान के लिए हम सभी उन्हीं के एक, उनसे विरह में जो रह रहे हैं, उन्हीं के अंश हैं। और भगवान हमेशा यही चाहते हैं कि हम वापस हाँ उनके पास लौट आएँ। तो इस प्रकार से Bilvamangal Thakur जो है पूरी भौतिक वासनाओं में डूबे हुए थे, भौतिक इच्छाओं को पूर्ण कर रहे थे, ब्राह्मण कुल में जन्म प्राप्त करके भी वो भौतिक वासना में पड़े। पर एक दिन ऐसा, ऐसे आया कि वो इतना इंद्रिय तृप्ति में इतन, के पीछे इतना भाग रहे थे कि चिंतामणि उस वैश्या स्त्री को देखने के लिए इतना उत्सुक हो रहे थे कि उन्हें एक नदी जब पार करनी पड़ी तो नदी में बहता हुआ, बहते हुए एक मृत शरीर का सहारा उन्होंने लिया नदी को पार करने के लिए। पर वे इतने वशीभूत थे, इंद्रिय तृप्ति के पीछे इस प्रकार से भाग रहे थे, उनको पता ही नहीं चला कि वो मृत शरीर था। और रस्सी के बजाय उन्होंने सांप को, सांप का सहारा लिया। और फिर जब वे आखिर में पहुँचे चिंतामणि के पास तो चिंतामणि ने उनकी हालत देखी। नदी में मृत शरीर का सहारा लेकर पूरे भीगे हुए हैं Bilvamangal Thakur, और उनको इस हालत में देखकर चिंतामणि को भी लगा कि ये किस प्रकार की उत्सुकता है और ये किस प्रकार की भोग करने की इच्छा है। तो उसने कहा कि आप मेरे भोग में इतने पड़ गए हैं कि ये आप पर हावी हो रहा है। और उस वैश्या स्त्री चिंतामणि ने उनको कहा कि आपको भगवान श्री कृष्ण की सेवा में लग जाना चाहिए, आपको वृंदावन जाना चाहिए। हाँ, तो देखिए, तो इस प्रकार से Bilvamangal Thakur जी का वृंदावन आना हुआ। और वृंदावन भी में भी उनकी, हाँ, वृंदावन में होकर भी उनकी काम वासना नहीं गई। तब हाँ, किसी अन्य स्त्री को देखकर उनको काम वासना हुई तो उन्होंने तब अपने ही आँखों को नष्ट कर दिया। और उन्होंने तय किया कि भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी की सेवा में वो, वे अपना जीवन लगाएँगे और इस प्रकार की भक्ति साधना की। कृष्ण कर्णामृत नामक उन्होंने रचना लिखी है, बहुत सारे गीत उन्होंने लिखे हैं और इतनी सुंदर बातें इन श्लोकों में, इन गीतों में यदि आप सुनेंगे तो हाँ कहा जाता है कि जब वे वृंदावन में, वे तो अंधे थे, अपनी इच्छा से अंधे अंधे हुए ताकि वो इन भौतिक इच्छाओं के पीछे ना भागें। और आ, कहा जाता है कि वृंदावन में जब Bilvamangal Thakur थे तो स्वयं भगवान श्री कृष्ण उनके पास आया करते थे उनके गीतों को गीतों को सुनने के लिए और उनकी सेवा करने के लिए। छोटे ब्रजवासी, छोटा सा ब्रजवासी लड़का उनके पास हमेशा आया करता था और वो कोई नहीं, भगवान श्री कृष्ण स्वयं थे। तो Bilvamangal Thakur जी ने एक बहुत सुंदर श्लोकावली लिखी है जिसका नाम है गोविंद दामोदर माधवेति। बहुत सुंदर, अगर आप इसको सुनेंगे तो इसमें से मैं जो नवा श्लोक उन्होंने लिखा है वो आपको पढ़ के सुनाना चाहूँगी और इसमें भी वे हरि नाम के बारे में बता रहे हैं। विचित्रवर्णाभरणाभिरामे अभिधेहि वक्त्राम्बुजराजहंसी सदा मदीये रसनेऽग्ररङ्गे गोविन्द दामोदर माधवेति। तो हम जब हरि नाम का जाप करते हैं या भगवान के नामों का स्मरण करते हैं, नाम स्मरण करते हैं, नामाश्रय जब लेते हैं, गोविंद दामोदर माधव इस प्रकार से भगवान को पुकारते हैं, तो हमारी जिह्वा जो है, जिस जिह्वा के वशीभूत हम सब हमेशा रहते हैं, या तो ये ऐसी अनैतिक बातों में लगा रहता है या कुछ ना कुछ खाने की इच्छा होती है जिह्वा की, सारी भौतिक चीज़ों में बहुत रुचि है। सबसे ज़्यादा यदि कोई इंद्रिय बलिष्ठ है तो वो है जी हमारी जिह्वा। तो इस प्रकार की विचित्र जिह्वा पर आभरण के रूप में जब हम हरिनाम का जाप, हरिनाम जब सजाते हैं इस जिह्वा पर, हरिनाम लेकर गोविंद दामोदर माधव इस प्रकार से जब भगवान को पुकारते हैं, हमारी जिह्वा ऐसे हो जाती है जिस प्रकार से एक तालाब के अंदर राजहंस बैठा है। हंस जिस प्रकार से एक सुंदर हंस अगर तालाब के अंदर बैठा होता है, उस प्रकार से जिह्वा के ऊपर हरिनाम विराज, हरिनाम प्रभु विराजते हैं, ऐसा हम समझ सकते हैं। और हमारा जो मुख है, एक पद्म की तरह, एक लोटस फ्लावर की तरह ये सुंदर हो जाती है जब हम हरिनाम का जाप करते हैं। सदा मदीय रसने अग्ररंगे, जब हम भावपूर्ण रस रस के साथ, उस माधुर्य रस के साथ, वात्सल्य रस के साथ, दास्य भाव के साथ, भावपूर्ण रूप से जब हम हरिनाम का जाप करते हैं और कब करते हैं? सदा मदीय, हमेशा निरंतर रूप से हरिनाम का जाप करते हैं, तो हमारी जिह्वा पवित्र हो जाती है, शुद्ध हो जाती है और शुद्ध जिह्वा पर राजहंस जैसे हरिनाम प्रभु आकर विराजमान होते हैं। तो हरिनाम का जो भक्त कभी भौतिक इच्छाओं के पीछे को, जो व्यक्ति पहले भौतिक इच्छाओं के पीछे इतना पागल था, वो व्यक्ति भी शुद्ध भक्त बन जाता है केवल हरिनाम के जाप से। तो ये बहुत आवश्यक है कि हम हमेशा हरिनाम के जाप में रुचि बनाए रखें और निरंतर रूप से हरिनाम का जाप करें। मैं सीनियर डिवोटी अमोघ लीला प्रभु जी की लेक्चर सुन रही थी, तो प्रभु जी बता रहे थे कि श्रीला प्रभुपाद से किसी ने पूछा कि ये बार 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 हरे कृष्ण महामंत्र का जाप तो आप करते रहते हैं, इसका क्या लाभ है? हम्म, आप बोलते हैं सोलह माला करनी है, सोलह माला करनी है, इसका क्या लाभ है? सोलह माला क्यों करनी है? हम्म, हरि नाम तो बहुत पवित्र है, एक बार भी बोले तो पवित्रता आ जाएगी, तो ये सोलह माला क्यों करनी है हरिनाम का जाप? सोलह बार, सोलह, हाँ, एक सौ आठ बार हम लोग हरिनाम का जाप करते हैं, वो भी सोलह माला, ये कुछ ज़्यादा नहीं हो गया? इस प्रकार से भक्त ने श्रीला प्रभुपाद को, भक्त नहीं एक व्यक्ति ने श्रीला प्रभुपाद को प्रश्न पूछा, तो प्रभुपाद कहते हैं कि भगवत गीता में तो भगवान श्री कृष्ण, अगर आप भगवान श्री कृष्ण की बात सुने तो भगवान तो कहते हैं कि सदैव उनका स्मरण किया जाए, सदैव हरिनाम का जाप किया जाए। हाँ, तो मैं तो सिर्फ सोलह माला कह रहा हूँ, जो सिर्फ दो घंटे की बात है। हम्म, भगवान तो कह रहे हैं कि पूरा हर समय आपको हरिनाम का स्मरण करना है, हरिनाम का जाप करना है, पर मैंने तो बहुत आपको कम करके दिया है, सिर्फ सोलह माला। तो ये भी अगर संभव नहीं है तो कैसे हम भक्ति साधना में आगे बढ़ पाएंगे?
तो सभी शुद्ध भक्तों से, सभी भगवान के जो दास हैं, जो शुद्ध भक्त हैं, उनकी भक्ति से प्रेरणा लेते हुए हम हरिनाम का जाप कोशिश करें कि निरपराध और पूरी श्रद्धा से, पूरी रुचि के साथ हम हरिनाम का जाप कर सकें, यही मेरी प्रार्थना है। और इसके साथ मैं जपा टॉक को यहीं पर समाप्त करती हूँ। श्रील प्रभुपाद की जय, हरिनाम प्रभु की जय। दंडवत प्रणाम, हरे कृष्णा, दंडवत प्रणाम।